दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम आपको एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम, नसों की कमजोरी, दबी हुई नस, नसों में होने वाला दर्द और नसों में होने वाले ब्लॉकेज के लिए इजी और इफेक्टिव रेमेडी के बारे में बताने वाले हैं। आपको मैं यहाँ पर दो सफल इफेक्टिव रेमेडी के बारे में बताऊंगा, जिससे नसों से रिलेटेड बीमारियां, नर्व पेन, साइटिका, दबी हुई नस, ब्लॉकेज नस और नसों की कमजोरी में फायदा करेगा। और इसके साथ ही ये हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, मोटापा, खराब कोलेस्ट्रॉल, ज्वाइंट पेन, वात और कफ से रिलेटेड रोगों के लिए रामबाण है। दोस्तों, ये बहुत ही प्रभावी घरेलू उपाय है जो पूरी तरह से नेचुरल है। इसका किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। इस रेमेडी को बनाने के लिए पहली चीज जो हमें चाहिए वो है दालचीनी। इसके बारे में तो आप अच्छी तरह से जानते ही हो, यह आपके किचन में ही रखी होती है जो खाने को स्वादिष्ट बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। यह स्वाद को बढ़ाने के अलावा यह आपके मोटापे को कम करती है, खराब कोलेस्ट्रॉल को शरीर से बाहर निकालती है, ये शुगर में फायदा करती है, शरीर के सारे टॉक्सिन्स को बाहर कर देती है, नसों के ब्लॉकेज को पूरी तरह से ये खोल देती है, जिससे खून का बहाव, ब्लड सर्कुलेशन बिल्कुल ठीक हो जाता है। इसके अलावा दालचीनी कफ और वातनाशक होती है। इसके अलावा हम दूसरी चीज जो लेंगे वो है फेनुग्रीक सीड्स यानी मेथी दाना। मेथी दाने के इतने फायदे हैं कि आप गिन नहीं सकते। मेथी दाना नसों में होने वाली ब्लॉकेज को खोल देता है, शरीर में बढ़ी हुई वात को बैलेंस करता है, जोड़ों में, कमर में दर्द या हड्डियों से संबंधित रोगों में इसे कई सालों से औषधियों में उपयोग करते आ रहे हैं। इसके अलावा ये कब्ज की प्रॉब्लम को ठीक करता है और ये डायबिटीज वालों के लिए दोस्तों ये रामबाण इलाज है, शुगर को कंट्रोल करता है। साथ ही मेथी दाना एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और एचडीएल यानी गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा देता है। इसके साथ ही यह मेथी दाना हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, बॉडी में कफ नहीं बढ़ने देता, ये दिमाग को एक्टिव और हेल्दी रखता है। हड्डियों से रिलेटेड कोई भी बीमारी हो या नसों से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो तो यह इसे ठीक कर देता है। कहने का मतलब यह है कि मेथी दाना आपके पूरे शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। तो हम यहाँ पर दो चीजें लेंगे, मेथी दाना और दालचीनी। इसका इस्तेमाल कैसे करना है आइए जानते हैं। यहाँ पर आपको एक गिलास पानी लेना है। ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर गिलास में पानी भर लिया है। अब आपको इसमें आधे चम्मच के बराबर मेथी दाना लेना है। यहाँ मैं टीस्पून का इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो हाफ टी स्पून मेथी दाना इसमें मैंने ऐड कर दिया है। इसके बाद इसमें लगभग एक इंच के बराबर दालचीनी का टुकड़ा लेना है और इस टुकड़े को भी इस पानी में ऐड कर देना है और इसे रात भर के लिए हमें ढककर भीगने के लिए छोड़ देना है। सुबह जब आप देखेंगे तो ये दोनों ही चीजें फूल गई होगी। आपको क्या करना है, जब भी आप सुबह उठें तो सबसे पहला काम होना चाहिए इस पानी को अलग कर लेना है, इसे छान लेना है। ये पानी भी हमारा काम आएगा और ये दोनों चीजें भी हमारी काम आएगी। ध्यान से देखिए आगे करना क्या है। ये जो पानी हमने छान कर अलग किया है, इस पानी में आपको चुटकी भर हल्दी डालकर गुनगुना कर लेना है और गुनगुना करके इस पानी को सुबह सुबह उठते ही बिना कुछ खाए बिना कुछ पिए यानी बासी मुंह ही इसे ले लेना है।
हल्दी में दोस्तों करक्यूमिन तत्व पाया जाता है जो सूजन और दर्द को कम करता है। हल्दी वातनाशक होता है। हल्दी में बहुत से मेडिसिनल प्रॉपर्टीज पाई जाती है। ये वात से रिलेटेड बीमारियों को ठीक करता है। अब ये जो मेथी दाना और दालचीनी बची हुई है, इसका क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। इन दोनों चीजों को आपको एक चम्मच शहद के साथ चबा चबा कर खा लेना है। आपको ये ज्यादा कड़वी नहीं लगेगी, आराम से खा सकते हैं। आप फ्रेश होकर आ जाइए और फिर इसका सेवन कीजिए और ऊपर से एक कप हल्का गर्म पानी पी लीजिए। अगर आपको डायबिटीज है तो आपको शहद यहाँ पर अवॉइड कर लेना है, बगैर शहद कर लीजिएगा। इसको लेते ही आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन एकदम सही होने लगेगा। ये नसों के ब्लॉकेज को खोलना शुरू कर देगा, शरीर में होने वाली सूजन को खत्म कर देगा। इसके अलावा पिंडलियों में, जांघों में जो वेरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम होती है उसको भी ये ठीक करना स्टार्ट कर देगा। सात दिनों के इस्तेमाल से ही आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। इस उपाय को आप लगातार पंद्रह दिनों तक फॉलो कीजिएगा। पंद्रह दिन के बाद सात दिन का गैप देकर पंद्रह दिन के लिए फिर से आप इसे ले सकते हैं। इस तरह आप किसी भी मौसम में ले सकते हैं। इसकी तासीर की बात की जाए तो भीगे हुए मेथी दाना और भीगे हुए दालचीनी की तासीर नॉर्मल होती है, तो पित्त प्रकृति वाले भी इसे आराम से ले सकते हैं। इस रेमेडी को लेने का फायदा उनको भी मिलेगा जिनके शरीर में मोटापा बढ़ा हुआ है। जो मोटापे से परेशान हैं वे लोग भी वजन कम करने के लिए इसे ले सकते हैं। मोटापा कम करने के साथ साथ ये आपकी नसों को मजबूती देगा, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रखेगा। चलिए इसके अलावा मैं आपको एक काढ़े के बारे में बताता हूं जिसका इस्तेमाल आपको रोजाना करना है और खासकर इस ठंड के मौसम में इस काढ़े को जरूर पीजिएगा। इस काढ़े को बनाने के लिए क्या करना है, एक गिलास पानी लेकर पैन को गैस पर चढ़ा देना है और गैस को लो फ्लेम पर रखना है। जब पानी थोड़ा गर्म हो जाए तो इसमें आपको ऐड करना है दालचीनी का पाउडर। मैंने दालचीनी की स्टिक को पीसकर इसका पाउडर बना लिया है। आप भी घर पर ही पीसकर पाउडर का इस्तेमाल कीजिएगा ताकि इसके आपको पूरे फायदे मिल सके। इस पानी में हम तीन से चार चुटकी दालचीनी के पाउडर को ऐड कर देंगे। अब इस पानी में आपको अगली चीज जो ऐड करनी है वो है एक बड़ी इलायची। इस तरह का बड़ी इलायची आपको आसपास से किसी भी किराने की दुकान में मिल जाएगा। इसे हम गर्म मसालों के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। आप इसे पत्थर की लंगड़ी में कूट लीजिएगा और कूटकर ही इसका इस्तेमाल करना है। कूटकर इस्तेमाल करेंगे तो उसके सारे औषधीय गुण आपको मिल पाएंगे। इस तरह पानी में डाल दीजिए कूटकर। फिर इसके बाद आपको इसमें तीसरी चीज जो ऐड करनी है वो है लौंग। आप दो लौंग ले लीजिए और इसे भी कूट लीजिए और इस पानी में ऐड कर दीजिए। गैस के फ्लेम को आपको बिल्कुल सिम रखना है, लो रखना है और आराम से इन्हें गर्म होने देना है ताकि इन सारी चीजों का गुडनेस पानी में आ जाए। देखिए दोस्तों, पानी को उबलते हुए लगभग छह से सात मिनट हो गए हैं और पानी अच्छे से उबल गया है और इसकी क्वांटिटी भी आधी हो चुकी है।
अब हम गैस को ऑफ कर देंगे, इसे छान कर कप में निकाल लीजिए। दोस्तों, यह ड्रिंक हमने एक आदमी के हिसाब से बनाए हैं। अगर आप दो या फिर दो से अधिक लोगों के लिए बनाना चाहते हैं तो आप इन सभी औषधियों की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच के बराबर गुड़, यानी कि जैगरी। गुड़ भी आपको तांबे कलर का इस्तेमाल करना है, ऑर्गेनिक गुड़ इस्तेमाल करना है। इसे घोल लीजिए और घोलने के बाद यह हमारा पावरफुल घरेलू उपाय बनकर तैयार हो चुका है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। इसका इस्तेमाल आप सिर्फ इन सर्दियों के मौसम में ही कीजिएगा। आप दिन में इसे एक बार या फिर दो बार भी ले सकते हैं, लेकिन सुबह के नाश्ता करने के आधे घंटे पहले आपको इसका सेवन जरूर करना है। आप सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले किसी वजह से ना ले सको तो कोई बात नहीं है, सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे के बाद आप इसका सेवन कीजिएगा। सुबह के समय एक खुराक आपको जरूर लेना है ताकि पूरे दिन आपके शरीर में काम कर सके। इसके अलावा आप इसे शाम को चार से पांच बजे के आसपास फिर से ले सकते हैं, यानी दिन में दो बार आराम से इसे पिया जा सकता है, कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि ये फायदा ही फायदा करेगा। इस चाय का इस्तेमाल आपको रेगुलर कम से कम एक महीने तक करना है। यकीन मानिए दोस्तों, ये इतना जबरदस्त, इतना फायदेमंद है कि आपको इसका फायदा सात से आठ दिनों के अंदर दिखना शुरू हो जाएगा। जैसे आपके नसों में कमजोरी, ब्लॉकेज की समस्या या फिर नसों में खराब कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया हो, ट्राइग्लिसराइड बढ़ गया हो, तो इसे भी कम करने में आपकी ये मदद करेगा। इसके अलावा जोड़ों में सूजन आ चुकी है तो वो भी दूर हो जाएगी। ये तो आपको दो उपाय मैंने बताए, दोनों उपाय को आप रेगुलर कर सकते हैं, बेफिक्र होकर कीजिएगा। गर्भवती महिलाएं इस रेमेडी को फॉलो नहीं कर सकती हैं। इसके साथ ही जो आप दवाई ले रहे हैं वो दवाई भी जारी रखिएगा। अब आपको क्या करना है, अपने खान पान का खास ख्याल रखना है, योगा एक्सरसाइज जरूर करना है, वॉकिंग, जॉगिंग या फिर सूर्य नमस्कार कीजिए, बहुत अच्छा होता है। और डाइट में ऐसी चीजें शामिल कीजिए जिसमें विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा ज्यादा हो। इसके अलावा मैग्नीशियम और ओमेगा थ्री फैटी एसिड वाली चीजें जरूर डाइट में शामिल कीजिए। जैसे कि आप विटामिन बी ट्वेल्व के लिए अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो अंडे खा सकते हैं, मछली खा सकते हैं, और अगर आप वेजिटेरियन हैं तो दूध और दूध से बनी चीजों को जरूर डाइट में शामिल कीजिए। इसके साथ ही ओमेगा थ्री फैटी एसिड के लिए आप अगर वेजिटेरियन हैं तो अलसी, अखरोट को किसी भी तरह से डाइट में शामिल कीजिए। और खासकर इस ठंड के मौसम में आप अलसी या फिर अखरोट जरूर खाइए। अलसी और अखरोट के बहुत से हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। अलसी को आप तवे पर भून लीजिएगा और रोजाना दो से तीन चम्मच के बराबर दिन में कभी भी अलसी का सेवन कर सकते हैं। मैग्नीशियम के लिए आप एक या दो केले रोजाना जरूर खाएं। आप रोजाना की डाइट में केले शामिल कर लेंगे तो पूरे दिन की जो मैग्नीशियम की जरूरत होती है शरीर को, वो पूरी हो जाएगी और आपको मांसपेशियों के दर्द, नसों में दर्द से छुटकारा मिलेगा।